जब भी कभी भारत की अतुल्य और अद्भूत वास्तुकला संबंधी अस्थलों की बात आती है तो उनमें कैलाश गुफा अर्थात एलोरा की सुलहवी गुफा का उलेख अवश्याता है महराश्रों में बसे पर्यटन अस्थलों में से औरंगाबाद की अजन्ता और एलोरा गुफा वास्तों में एक दर्शनी धरोवर का अस्थल है एलोरा का सुलहवा गुफा मंदिर कैलाश मंदिर यह दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे प्राचीन मंदिर है कैलाश मंदिर का निर्माड 40,000 टन पत्थर को काट कर किया गया जिसके लिए करीब 20 साल लग गया साधारण तोर पर किसी भी भवन का निर्माड नीचे से उपर की ओर किया जाता है लेकिन कैलाश मंदिर उपर से नीचे समुचा पहाड काट कर बनाया गया हाला कि इस मंदिर का निर्मार किस ने किया इसे क्यों बनाया गया या अभी भी एक रहसे है कैलाश मंदिर आधिकारिक तोर पर दुनिया के सर्वशेष्ट आश्यर्यों में से एक है जिसे आधिकारिक तोर पर घोशित नहीं किया गया लेकिन एलोरा में कैलाश मंदिर की महानता से कोई इंकान नहीं कर सकता है यहां मंदिर यहां 32 गुफा मंदिरों और मठों में से एक है जो भव्य एलोरा गुफाओं का निर्मार करता है जिसमें से सुलावी गुफा ही कैलाश मंदिर है एतिहासिक अभिलेकों के अनुसार यह आठवी शताब्दी के राशकूट राजा कृष्ण प्रथम द्वारा वर्स 756 और 773 इसवी के बीच बनाया गया था यह माना जाता है कि कैलाश मंदिर बनाने में करनाटक के विर्पाक्ष मंदिर के वास्तुकारों ने योगतान दिया इतिहास विदो का मानना है कि विर्पाक्ष मंदिर के डिजाइन के आधार पर यह इस मंदिर को बनाया गया है आस्मान से देखने पर यह मंदिर एक्स आकार का है जमीन से देखने पर चार शेर एक्स शेप में खड़े नजर आते हैं केलाश मंदिर जलनिकासी, गुप्त मार्क, बालकनियों और उपर जैसे कई अजूबों का घर है मंदिर के मद्ध में, गर्वग्रह में भगवान शियू, प्रांगण में गर्वग्रह के साथ साथ गंगा, यमुना और सरस्वती के मंदिर हैं रामाईड, महाभारत की कहानिया, महिशा सुर्वत, ये सब दिवारों पे नकाकाशिं मौजूद है शाजहा के बेटे औरंग जेव ने 1680 में कैलाश मंदिर को गिराने की योचना बनाई और 1000 मजदूरों को काम पर रखा इन सभी ने मंदिरों को गिराने के लिए 3 साल तक कड़ी महनत की, लेकिन ऐसा संभव नहीं हो पाया वे केवल 5 प्रतिशत ही नस्ट करने में सक्षम थे कई कहानियों के बीच मूल मंदिर का निर्माड एक रहस्य बन गया है वरतमान मंदिर का निर्माड कैसे हुआ इस बारे में कोई स्पष्ट जानकारी नहीं है या खूब सूरत मंदिर रहस्यों की जनमस्कली बन गई है